नमस्कार, Bharat Express MP में आपका स्वागत है। मैं हूँ हरशंकर कुमार। मध्य प्रदेश के पूर्व cm shivraj singh chouhan ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के जरिए मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश को पत्र लिखकर अपील की है। shivraj singh chouhan सुर्खियों में बने हुए हैं। मध्य प्रदेश के पूर्व cm shivraj singh chouhan ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपना परिचय बदलते हुए भाई और मामा लिखा है। पूर्व सीएम गुरुवार को विदिशा में लाडली बहनों से मिलकर भावुक हो गए थे और रोने लगे। अब shivraj singh chouhan ने मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को पत्र लिखकर उनसे अपील की है। दरअसल क्या है मामला, हम आपको बताते हैं। दरअसल shivraj singh chouhan ने एक्स पर लिखा, समाचार पत्रों के माध्यम से एक प्रकरण मेरे संज्ञान में आया है। ऐसा shivraj singh chouhan लिख रहे हैं कि निजी विश्वविद्यालय के कुलपति जी की जान बचाने के पवित्र उद्देश्य से किए गए अपराध हेतु छात्रों पर प्रकरण दर्ज किया गया है। मैंने माननीय उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश महोदय से इस संबंध में पत्र लिखकर छात्रों को क्षमा करने तथा प्रकरण वापस लेने का निवेदन किया है। मुझे विश्वास है कि माननीय उच्च न्यायालय छात्रों के भविष्य को ध्यान में रखकर मान, मानवीय मूल्यों के आधार पर छात्रों को क्षमा प्रदान करेंगे। अब हम आपको बता दें कि आखिर क्या है ये पूरा मामला जो पूर्व मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan मुख्य न्यायाधीश को पत्र लिख रहे हैं और उनसे छात्रों को क्षमा करने की बात कर रहे हैं। न्यायाधीश को पत्र में उन्होंने लिखा कि निजी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रणजीत सिंह का दिल्ली से झांसी जाने समय ट्रेन में अचानक तबीयत खराब हो गया और उनके साथ यात्रा कर रहे कुछ छात्रों ने उन्हें इलाज के लिए ग्वालियर स्टेशन पर उतारा और रेलवे स्टेशन के बाहर छात्रों ने न्यायाधीश की कार का उपयोग चाबी छीन कर कर दिया, जिससे कुलपति को अस्पताल पहुंचाकर उन्हें शीघ्र चिकित्सा सुविधाएँ उपलब्ध कराई जा सके। हालाँकि बाद में अस्पताल में कुलपति को नहीं बचाया जा सका और इस पूरे मामले में पुलिस द्वारा चोरी डकैती की धाराओं के अंतर्गत दो छात्रों पर प्रकरण दर्ज कर लिए गए। आपको बता दें कि वो गिरफ्तार भी कर लिए गए हैं दोनों, दोनों छात्र और एबीवीपी के बताए जा रहे हैं। आगे shivraj singh chouhan लिखते हैं, चूँकि यह एक अलग तरह का मामला है जिसमें पवित्र उद्देश्य के साथ अपराध किया गया है। इस मामले में दोनों छात्र हिमांशु और सुकृति ने मानवीय आधार पर सहयोग एवं जान बचाने के उद्देश्य से यह अपराध किया है। हालाँकि अब सीएम भी इस पर बोल चुके हैं। क्या कहना है मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव का, ये भी सुनिए।
सर नक्सलवाद और आतंकवाद को लेकर कुछ एक्शन प्लान है कि हाल ही में
ये आपका ही विषय है।
माननीय हमारे यशस्वी नेतृत्व इस पूरे मामले में निर्णय करने वाला है और वो जैसा
पीएफआई सर सर
तो भी एक दो दिन में।
देंगे वैसा बात है।
नक्सलवाद आतंकवाद को लेकर कुछ एक्शन प्लान है हाल ही में।
छात्रों का भाव किसी तरह का द्वेष या आपराधिक कार्य करने का नहीं था, ऐसा shivraj singh chouhan कह रहे हैं। चूंकि यह एक अपराध है लेकिन क्षमा योग्य कृत्य भी है, अतः मेरा निवेदन है कि उच्च न्यायालय स्वतः संज्ञान लेकर दोनों छात्रों के भविष्य को देखते हुए दर्ज प्रकरण को वापस लेकर छात्रों को क्षमा करने की कृपा करें। shivraj singh chouhan अभी भी वो लाडली बहनों के साथ जाते हैं तो भावुक हो जाते हैं। एक छात्र के खिलाफ अगर केस दर्ज होता है, ये कुल मिलाकर मामला ये है कि एक निजी विश्वविद्यालय के वीसी जो हैं उनको ट्रेन में परेशानी हो जाती है, बाद में उनको अस्पताल लेके जाया जाता है, लेकिन छात्र जो, जो जज साहब की गाड़ी बाहर खड़ी थी उसी में लेकर के वो ज़बरदस्ती लेके चले जाते हैं अस्पताल तक। यही उनका अपराध है जिसके लिए क्षमा देने की बार-बार shivraj singh chouhan मांग कर रहे हैं। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।